मैनपुरी में अखलेश शादव का छोटे निताजी का अंदाज सपाध्यक्ष को देखने के लिए उम्री भीड अखलेश ने जनता से अलग तरीके से किया संबाद जिसने भी अखलेश को सुना उसने बस यही कहा छोटे निताजी जिम्पल के सांसत बनने के बाद से अब तक बहुत बार अखलेश ने क्या मैनपुरी का दोरा दिल्चस्प नहीं बजा मैनपुरी में सपाध्यक्ष अखलेश शादव एक अलगी अंदास में देखे जिसने भी उनका ये अंदास देखा वो कहने लगा अरे ये तो निताजी वाला रूप है बैसे निताजी तो एक ही थे एक ही रहेंगे उनके जगा कोई और ले नहीं पाएगा मुरायम सिंग यादव जब थे तो ना सरब मैनपुरी बलकि यूपी समे देश में निताजी कहलाते थे और जब वो इस दुनिया में नहीं रहे तो भी निताजी ही कहलाते हैं इसलिए मैनपुरी के लोग अखलेश का अब कहने लगे छोटे निताजी अखलेश के लिए मैनपुरी सिर्फ एक संसदी सीट नहीं बलकि जजबातों से सजी धेड़ सारी अच्छी यादों का संसार है इसलिए अखलेश बार-बार वहां जाते हैं बार-बार लोगों के बीच अपनी उपस्तिती दर्च कराते हैं कुछ अपनी बात कहते हैं कुछ उनके दिल की बात सुनते हैं इस बार भी अखलेश मैनपुरी में बिल्कुल ही अलग अन्दास में देखे ये धेड़ सारी तस्वीरे इस बात की गवाही दे रही हैं अखलेश के संदास में सपा संसापक मुलायम सिंग यादव का अक्ष दिखता है मुलायम भी तो जनता के बीच इसी अंदास में दिखते थे कभी उनके बीच बैट जाते थे कभी गली गली घूम कर लोगों से बात करते कभी चौपाल लगा कर जनता के समस्याओं को सुना करते जो मुलायम अपने दौर में किया करते थे वही सब अब अखलेश कर रहे हैं मुलायम की राजनीथी को मौडिफाइड कर जनता के 20 जबिनी नेता के सोरोप से बाकिब करा रहे हैं सपा अध्यक्ष अखलेश की तस्वीरे सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है जिसमें सपा प्रमुक से मिलने के लिए मैनपुरी में लोगों का हुजूम उमड़ पड़ा अखलेश अधम ने मैनपुरी में सपा कारिकरताओ के बीच जौपाल भी लगाई और उनके साथ चर्चा करते हुए नजर आए यही नहीं अखलेश को मैनपुरी की गलियों में भी देखा गया इस सवरान अखलेश यादम ने लोगों को यह बताने में देड़ नहीं लगाई बीजेपी सरकार को जनता की परिशानी से कोई वास्ता नहीं वैसे देखेंगे तो मैनपुरी लोगसबा उपचनाब में डिमपल यादव की जीत के एक महने के भीतर ही अखलेश ने करीब 6 बार निर्वाचन शेत्र का दौरा किया था इस सवरान अखलेश ने महां कम से कम 10 दिन गुजारे यह बात भी दिगर है मैनपुरी लोगसबा उपचनाब के लिए कैमपेंड करने के दौरान भी अखलेश और उनके परिवार के एहम लोगों ने महनपुरी में 20 सिन गोजारे और ताबातोड प्रचार किया था यादव परिवार का पैतरग घर भी सेफाई में है जो महनपुरी निर्वाचन शेत्र में आता है यहीं से मुलायम सिंग यादव साल 2019 में लोग सभा के लिए चुने गए थे अक्टूबर 2022 में मुलायम के निजहन के बाद उपचनाव हुआ और फिर उनके बहु डिमपल यादव ने बाजी मार ली अखलेश के महनपुरी के लगतार दोरे ने सफ़ा के भीतर कई निताओं को चौंका दिया सभा के लिए मैंपुरी उपचनाव की जीत काफी एहम रही क्योंकि ये मुलायम के विरासत को बनाया रखने को लेकर चुनाव था डिमपल यादव में 288,000 वोटो के इंतर से इस सीट को जीता जो सभा के 2019 की जीत के इंतर से 3 गुना जादा था तो ऐसे में सवाल ये है कि अकलेश बार-बार मैंपुरी क्यों आ रहे हैं क्यों मैंपुरी के लोगों के लिए अकलेश शोटे निताजी बन गए इसकी गवाही ये तस्वीरे दे रही हैं सपा सलसापा कुलायम सिंग यादब को गुजरे करीब एक साल के आसपास हुआ अकलेश मुलायम के जाने से पैदा हुए बड़े शोल्य को भढ़ने की कोशश कर रहे हैं जिससे जनता के साथ उनके अलगाव के आरोप को दूर किया जा सके मुलायम सिंग यादब लोगों से आमने सामने मिलते थे और नियमे तरूप से मैनपुरी आते थे क्योंकि ये उनका निर्वाचन शेत्र था और उनका ग्रेह शेत्र भी था लोगों के साथ उनका व्यक्तिका जड़ा भी उनके ताकत था जिसने कन्नौ, जिटावा, फिरोजबाद और एटा जैसे आसपास के यादब बहुल निर्वाचन शेत्रों में पार्टी को मजबूत रखा 2024 के आम चुनाम में अखलेश इतना समय सर्फ मैनपुरी और आसपास के अन्य सीटों को नहीं दे पाएंगे इसलिए वो मुलायम की गैर मौजूदगी में अपना मूल आधार मस्बूत कर रहे हैं सपा के एक धड़े ने तो यहां तक कह दिया कि अखलेश को छोटे निताजी कहा जाना चाहिए